तो बई आज हम बात करेंगे कोई भी आपकी category है, एज़ एग्जेटर काम करते हो एज़न इस ड्वालपर काम करते हो वीडियो एइटिंग करने है, फोटो एइटिंग करने है, music production खोला हुआ है, जब उसके बाद अगर आपने animation करने है, graphic design करने है, architecture की study करो है मैं हर एक category की according आपको laptop बताऊंगा तो वीडियो के साथ बने रहना इसके उड़ मत करना स्टार्ट करते हैं वीडियो लेकिन सबसे पहले मैं आपको इतना बता देना जाता हूँ आज हम बात करेंगे अगर आपका budget 90,000 से कम है यार मैंने पहले ही उसकी वीडियो की है मけれरे आपको देखनी को मिल जगी तो स्टार्ट करते हैं अगर आपका budget 90,000 से लेके 1, 2000 घ्ल 8,000 हो जाता है हम इस बात कर लेते हैं तो अभी बात करते हैं अगर आपका budget 90,000 से लेके 1, 10,000 हो जाता है इस price range में यार मैंने रखे है 4 laptop ये 4 laptop पूरे loaded होने वाले अगर आपने अज़ा professional काम करना है अज़ा pro काम करना है जाँ फिर अगर आपने अज़ा creator काम करना है तो ज्यादा समय खराब नहीं करते नंबर 4 की बात करते नंबर 4 पर यार मैंने रखा अगर इस laptop की बात करूँ तो या नाम से पता चलड़ा कि आपको मैसी क्रेटर तो बैस्ट फोर क्रेटर के लिए प्लस इसके models बगारा बहुत देखनी को मिल जाए आपको 16GB RAM भी मिल जाएगी 8GB RAM भी मिल जाएगा आपको 4GB Graphic Card भी मिल जाएगा आपको 6GB Graphic Card भी मिल जाएगा अगर आपने ऐसा pro काम करना ऐसा professional काम करना आपके लिए perfect deal हो सकते हैं आप जा सकते हो MSC Creators की और ठीक है आगे बात करते हैं अगर इस laptop की बात करूँ तो 2020 में सबसे जादा बिकने वाला सबसे जादा पसंद किये जाने वाला ये laptop है इसके जो design होगे इसके color होगे प्लस इसकी back side में आपको LED lighting देखने को मिल जाती जो कि आप customize कर सकते हो अगर मैं इस laptop की बात करूँ इसमें आपको 8GB RAM भी मिल जागी आपको 16GB RAM भी मिल जागी उसके बाद graphic card की बात को 4GB graphic card भी मिल जागा Citrix को अगर इस laptop की बात करूँ तो यार इसका stylish design तो मिली जाता हो उसके साथ साथ भी specification इसके पूरे लुटरिम मिल जाते हैं प्लस मैं आपको बता देना है जाता हूँ सभी के लिंक मैंने प्रवाइड के इन description box में देखने को मिल जाएंगे अगर मैं इस laptop की बात करूँ तो यह 90,000 के बज़र में आपको laptop मिल जाएगा आपके लिए यह laptop भी perfect deal हो सकता है अभी बात करते है नमबर वान की बात करूँ नमबर वान पर यार मैंने रखा है HP Omen को अगर इस laptop की बात करूँ यह laptop भी बहुत तगड़ा भी अगर आपने ग्राफिक डिजाइनिंग करने है उसके बाद अगर आपने लाफ्स्रीम करने ह आपके लिए best deal हो सकता है जो laptop है वो dual display sport करता है जो कि इसका plus point देखने को मिल जाता है इसके और भी specification बहुत आते हैं आपको dual fan मिल जाते हैं anti dust cooling मिल जाते हैं display quality इसकी भी बहुत तगड़ी है अगर मैं बात करूँ HP Omen की इसका price तो यार दो लाग के budget तक भी चला जाता है ठ चारो लएक्टाव में आपको देखने को मिल जाएंगे and अगर आप उसके बज़एगे लेना जाते हो तो आपको एक और दस जार के budget मैं जा एक लाक के बज़ड में आपको फुल लूड़े Süperad कर सकते हो उसके बाद एकड़े साउजबर कर सकते हो इसके भी बात कर सकते है तो अभी बात करते हैं, अगर आपका budget 1,10,000 से लेके 1,40,000 हो जाता है, अभी हमें इस price range की बात करते हैं, प्लस मैं आपको कहा देना जाता हूं भी, मैं आपको deeply नहीं बता रहा है, because मेरी वीडियो को length जादा बड़ा हो जागा है, उसका कोई फैदा नहीं है, so that's why और कोई भी reason नहीं है, अभी start करते हैं भी, अगर आपको budget 1,10,000 से लेके 1,40,000 हो जाता है, इस price range में, यार मैंने 5 laptop रखे हैं, दो बताउँगा, अगर आपने gaming करने हैं, अगर आपको ऐसा प्रो काम करने है, अगर आपको ऐसा design चाहिए, आपको classic design चाहिए, या premium design चाहिए, मैं आपको तीन laptop बताने वाला हूँ, तो start करते हैं gaming laptop से, सबसे बहले बात करते हैं, नबर 2 की नबर 2 पर यार मैंने रखा एसर प्रडेटर को, अगर इस laptop की बात करूँ, best stuff for video acting के लिए, end by best stuff for gaming के लिए, last stream के लिए, अगर आपने high setting पे gaming करने हैं, जहां अगर आपने 4K video acting करने हैं, आपके लिए best deal हो सकता है, इसर प्रडेटर मैंने link परवाइड किया, आपको description box में देखने को मिल जागा, अगर इस laptop की बात करूँ, आपको 144 refresh rate देखने को मिल जाएगी, उसके बाद हम बात करें, आपको 16GB RAM देखने को मिल जाएगी, आप पर इड़ आप 32GB तक कर सकते हो, आपको जो graphic card है, वो बहुत अगरा मिल जाएगा, जो की 6GB graphic card मिल जाएगा, आपको 2060 RTX graphic card मिल जाएगा, ओपरेडी सिस्टम आपको latest version मिल जाएगी, तो आप इसको चाओड करना, अगर आपको gaming के लिए चाहिए, अगर आप insert predator की और जाना चाहिए, आप जा तकते हो, अगर आपको video acting के लिए चाहिए, आपके लिए best deal हो जाएगी, अगर आपको gaming करने है, लाफ स्ट्रीम करने है, उसके साथ वीडियो acting करना चाहिए, वीडियो acting करना चाहिए, बहुत तकड़ा आपके लिए होने वाला, अगर इस laptop की बात करूँ, इसकी भी display आपको 144 refresh rate के साथ देखने को मिल जाएगी, 16GB RAM मिल जागी, RTX Graphic Card मिल जाएगा, उसके बाद, आपको इसमें Ryzen का processor देखने को मिल जाएगा, आपको Ryzen 7 देखने को मिल जाएगा, जो की बहुत अतगड़ा है, अगर आपने कोई भी heavy software भी use करना, आपके लिए perfect deal हो, अभी आप इन दोनों laptop के और जा सकते हो, जितनी भी loaded file पे काम करना, आप कर सकते हो, तो यह, अभी मैंने आपको दो laptop बता दिया, अभी बात करते हैं, अगर आपको एक classic design चाहिए, premium design चाहिए, end अगर आपको वाल लक टैंट हों चलेगे, वाल लक फॉरी थाउनले, इस प्राइज रेंज में, मैंने ती laptop रखें, बात करते हैं, पर यार मैंने रखा है, Casus Zenbook Duo को, अगर इस laptop की बाद आपको dual display देखने को मिल जाते है, second display जो है वो आपको touch screen देखने को मिल जाए, आपको 16GB RAM भी मिल जागी, आपको 32GB RAM भी मिल जागी, आपको 8X graphic card भी मिल जागा, आपको MX2502GB के साथ graphic card भी देखने को मिल जागा, मतलब जितना पे करोगे, उसके according आपको specification मिल जाएंगे, आप देख लेना अगर आपने इस laptop के और जाना है, आगे बात करते है, number 2 की, number 2 पर यार मैंने रखिया है, Microsoft Surface Book 3 को, अगर इस laptop की बात करूँ है, ये 2-in-1 laptop है, आप as a tab भी use कर सकते हो, आप as a laptop भी इसको use कर सकते हो, प्यारे देखने को मिलते हैं, आपको 8GB RAM भी मिल जाएगे, आपको 32GB RAM भी मिल जाएगे, आपको 16GB RAM भी मिल जाएगे, मतलब जितना पे करोगे, उसके according आपको specification मिल जाएगे, आपको 4GB Graphic Card भी मिल जाएगा, आपको 6GB Graphic Card भी मिल जाएगा, आपको i5 भी मिल जाएगा, होते जाएंगे एक बार आप इसको चावड़ जुरूर करना आपको बहुत पसंद आने वाली है आगे बात करते हैं नमबर वन की नमबर वन पर यार मैंने रखिया HP Spectre X360 को अगर इस लैप्टाप की बात करूँ ये लैप्टाप स्टार्ट हो जाता है 90,000 से नब्य हजार से स्टार्ट हो जाता है इसका प्राइस बाई दो लाग के अपर भी चला जाता है ठीक है इसके भी स्पैसिफिकेशन बहुत है बहुत है अगर आप देड़ लाग के प बहुत पसंद करते हैं इस लैप्टाप को बिक्रस इसका डिजान इसकी बिल्ड को इसकी डिस्प्ले की क्वाल्टी बहुत है प्लस HP ब्रेंड है कि ट्रस्टेड ब्रेंड आपको मिल जाते है तो आप चेक उट कर ले ना अगर आपको ये लैप्टाप पसंद आता है अब जा सकते हो HP स्पेक्टर X360 किया तो यहर में स्पेस्फिकेशन में आपको पांचो ही लैप्टॉप्स के बता दिये पांचो लैप्टॉप आपको पूरे लोड़िड मिल जाते हैं अगर आपका परेड वान लैक चांस हों से लेके वान लाक फॉरी थादून है इन में से सब्सक्राइब नहीं होने वाले आपको फुल लोड़िड लैक्टॉप देखने को मिल जाते हैं बिल्ड क्वाल्टी बहुत सही है उसके बाद डिस्प्ले क्वाल्टी बहुत सही है स्पैसिफिकेशन एक कॉर्णि भी आपको बहुत तगड़े मिल जाते हैं एंड मैं जो बहुत तगड़े होने वाले मैं जितने भी लैक्टॉप बताऊंगा वो बहुत तगड़े होने वाले हैं तीन लैक्टॉप बताऊंगा अगर आपको ऐसा गीमिंग करनी है वीडियो एक्टिंग करनी है उसके बार फोटो एक्टिंग करनी है जा कोई भी हैवी सॉफ्टिय यूज करना है लास्ट इन करना है आपके लिए मैं तीन लैप्टव बताऊंगा एंड अगर आपको एक प्रो काम करना है आपको एक प्रीमियम डिजान चाहिए क्लासी डिजान चाहिए तो आपके लिए मैं पांच लैप्टव बताऊंगा तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले gaming laptop से बात करते हैं नंबो 3 की रेजर बेड 15 तो सबसे पहले बता दो इसके वीड बहुत देखने को मिलते हैं आपको लेजर बिलेक्स YES रहीं मिल जागी रेजर iLEकरेटे 50 देखने को ङे आगे भी सके भी इसके बहुत देखतने को मिल जगा किसी में आफ को I-5 मिल जगा किसी में आपको आज सावन देखने को मिल जगा तो आप देख लेना इन इन वे स्थावा एन मेंने रख हुरेिए अगर इस लैप्तॉब पैर यह को देखने को मिलते सबिक्सक्राइब PM तगड़े हैं आपको i7 देखने को मिल जागा 32GB RAM मिल जागी 8GB Graphic Card मिल जागा उप्रेणी सिस्टम आपको विंटू 10 मिल जागी प्लस MSC के और से आपको बहुत साफ्ट्वेस वेर इंस्टाल देखने को मिलेंगे तो आपके लिए तगड़ा होने वाला है अगर आपने गीमिंग करने हैं लास्ट्रिम करने हैं आप इसली नॉर्मली कर सकते हो भी आगे बात करते हैं नमबर वान की नमबर वान पर यार मैंने रखा डैल एलियन वीर मुझे लैप्टव यह बहुत जादा पसंद है विकर इसकी एंड जो एलियन का बैक सैड में लोगो आता है जो वह आर जीवी लाइटिंग के साथ देखने को मिलता यार उसकी लुक बहुत जादा सी एंड इसके स्पैसिफिकेशन भी बहुत धगड़ा अगर आपने आज तक कोई भी हावी सॉफ्टवर यूज करना है लास्ट्रिम क अब उसके बाद भी अगर आपने फूर के वीडियो आइक्टिंग करने आपके लिए पॉफेक्ट ट्रास हो सकता है डेल एलियन वेर आप इसको भी चावड करने ना मैंने सभी की लिंक पर वाइड किया मैं डीटली नहीं बता रहा है यार वीडियो को इस लेंद ज्यादा पड़ी हो जाएगी और कोई पैदा नहीं है तो अभी बात करते हैं अगर आपको ऐसा प्रो काम करना आपके लिए मैं लैप्टप बताने लगाँ पांच लैप्टप बताऊंगा बहुत तगड़े होने वाले हैं सीद्धी बात करते हैं नंबर फाव की नंबर फाइब की अगर आप एकश्पी स्पेक्ट्र एक्सथी सेफ सिरो की आर जाना आप जाए रोटे ओ प्ल एंच मुठId देखने को मिलता हैं तो मैं बात करों सैवंटीं इन्च की तो इसमें आपको इसचिशेग डिप्रै दिख सब्जwirग कार्श के सब्सक्तिाव आपको ओनुम चलू सॉफ्ट आपको प्री इंस्टाउल में जागा 2019 गोर देखने को मिल जाते हैं तो भई अगर आपने इस लैप्टाप की और जाना चाहते हो आप जा सकते हो आगे बात करते हैं नम्बो थ्री की नम्बो थ्री का लैप्टाप मुझे बहुत जादा पसंद है ठीक है मैं बात कर कि अंश्टाउल करने है ऐनिमेशन करते हो कार्टोनट रह करते हैं आपके लिए पॉफ्ट डील हो जाता है अगर आप इस लैप्टाप की और जा सकते हैं आपके पैसिव सूल हो जागे कौई आज तक का आपने कोई हैवी सॉफ्टएर यूज़ करना आप आप इजली नॉ वान के नमबर 2 और नमबर 1 पर यार मैंने रखी है Apple MacBook 13 या Apple MacBook Pro तो मैं इसके बारे में ज़्यादा नहीं बताऊंगा सभी को पता है कि Apple MacBook की build quality का ऐसी है for creators के लिए for developers के लिए for as a pro आपने काम करना आपके लिए perfect deal हो सकती है बस मैं आपको इतना बोलना चाहता हूं भी अगर आपने इस laptop के और जाना है तो आपने 16 GB RAM के और minimum जाना ही जाना है उसके नीची आपने नहीं जाना विकास आपके पैसे खराब हो जाएंगे अगर आपने 8 GB RAM के और जल गया ठीक है अगेमिंग के लिए लाफ्स्ट्रीम के लिए रिटर आज ड्वाइब कार आपके लिए लाफ्टाप लेना चाहते हो आप से जादा पसंद किये जाने सबसे ज्यादा बिकने वाले ये laptop है तो यार्ड अगी मेरी वीडियो यहीं पर हो जाती है खथम, अगर आपको मेरी बिंचियर गिए लिडिको लाइक करता ना,คमेंट करता ना, शेयर करता दोस्तों को पहरा लाइक है का हहा है,